नगर में पिछले 6 महिने से बीमार पड़े प्रात्मिक स्वास्त केंद्र बेडिया की वेवस्था पूरी तरह से चर्मराई हुई थी कई महिनों से खाली पड़े पड़े पड़ो पर विधायक सचिन बिरलाव और CMHO डॉक्टर रजनी डावर की उपसिती में रविवार को शास के अस्पताल में बेठक की गई यहां पिछले दो महिने से एक भी डॉक्टर नहीं होने से लोगों को अन्य शहर जाकर इलाज कराना पड़ रहा है आश्चरी के बाद तो यह है कि विधायक का ग्रह गाव होने के बावजूत इस अस्पताल में डॉक्टर का नहीं होना गंभीर विशय है यहां करीब सो मरीज रोजाना आते हैं खाली पड़े पदो की वेवस्था की जानकारी लेते हुए विधायक स्री बिर्ला ने कहा कि किस प्रकार यहां डॉक्टर की वेवस्था हो सकती है इस संबंद में CHMO स्रीमत्री डावर ने कहा कि यहां डॉक्टर राजेस बिर्ला को 24 गंटे मुख्याले पर रहने के निर्देश दिये गए हैं दूसरा डॉक्टर अभिशेक मुकाती को बेडिया के निर्देश दिये गए शासन से यदि महिला चिकिसक आती है तो यहां पदस्त किया जाएगा साथ ही दो नर्स एक वार्ड बाय एवं रातरी दोरान एक पुलिस कर्मी की वेवस्था की गई विधायक सचिन बिर्ला ने कहा कि बेडिया एस्पताल से सो गाउन लगे हुए हैं यहां CHMO की उपस्तिती में दो डाक्टर नर्स और टी आई की दोरा एक पुलिस कर्मी की वेवस्था की गई सानावस से प्रभू दोगाया की रिपोर्ट आप दोगों नहीं पर कराई है और एक डाक्टर की व्यांतिरिक डाक्टर की निवक्ति भी आपर करीए इस तरह से जो वेखल्पिक व्यवस्था होना चाहिए अभी तो करिए टेंपरेरी व्यवस्था है लेकिन इसके लिए मोड डाक्टर्स की डिमांड उपर भुपाल ज करती है और जैसे कोई यहां पर में लाए जिकर्सक आती तो उसकी वरुस्था यहां पर करती चाहेगी और ऐसे स्टाफ नर्सेस यहां एक है तो एक सनावत से एक बढ़्वा से काम करने के निवदेश देगा है कौन से डाक्टर की निवक्ति की अपर अभी तो डॉक्टर सब्सक्राइब करने के लिए आप हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूलें